डोनेट कार्ट और वोईस ओफ स्लम जुड़कर दिल्ली और नॉड़ा के स्लम्स में गरीबों को फ्री ओक्सिजन सप्लाइज प्रोवाइड करने का प्रयास कर रहे हैं दिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें इन गरीब परिवारों का सहारा बनी इस कहानी के चार पहलू हैं वारदात, पीडित, आरोपी और पुलीस मैं आपको सिलसलवार तरीके से बताऊंगी कि मामला क्या है, किसने किसको क्या कहा, पुलीस ने क्या बताया सबसे पहले शुरुआत करेंगे 5 जून 2020 से मामले में दो और उपी हैं, प्रवेश गूर्जर और सद्दाम 5 जून को अब्दुल समाद पहले सद्दाम के घर और फिर प्रवेश के घर गया उसके साथ वो वहाँ दाड़ी कातने और मारपीट की वारदात को अंजाम दिया गया उसके बाद आता है 7 जून 2020 7 जून को बुजर्ग समत ने अज्यात लोगों के खिलाफ मारपीट की तहरीर दी इस तहरीर में जबरन जैश्री राम के नारे लगाने की भी बात कही गई है शिकायत के आधार पर लोनी बॉर्डर पुलीस ने मारपीट की F.I.R. को दर्स कर ली 7 जून को ही एक लोकल लीडर उमेद पहलवान ने अब्दुल के साथ Facebook पर एक live वीडियो किया और पुलीस का कहना है उन्होंने आरोप लगाया है उमेद पहलवान की उपर कि उमेद ने अब्दुल से जूटी बाते कहलवाई जैसे की दाढ़ी कटवाना और जैश्री राम के नारे लगाना आपको बता दो कि उमेद पहलवान वही शक्स है जिसका आजकल तस्वीर काफी वारल हो चुकी है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ 14 जून 2021 तकरीबन एक हफते बाद यानि 14 जून को अब्दुल समद की दाढ़ी कटने का वो विडियो सोशल मीरिया पर वारल हुआ जिसकी वज़े से पूरा बावाल मचा इसमें अब्दुल समद आरोप लगा रहा था कि जबरन जैश्री राम के नारे उसे लगाने को कहा गया इसी दिन पुलीस ने दो आरोपियों को गिरफतार भी किया पंदरा जून को वो भढ़काओ विडियो ट्रेंड होने लगा इसी दिन पुलीस ने ट्विटर समेत 9 के खिलाफ केस दर्स कर लिया ये इस मामले में हुई दूसरी एफ़ाई आर थी अगला दिन 16 जून दो हजार केस 16 जून को इस मामले की तीसरी एफ़ाई आर दर्स की गई उमेद पहलवान के खिलाफ पुलीस ने उसके खिलाफ दंगे भढ़कानी की साजिश रचने धार्मिक भावना को भढ़काने नफरत फैलाने और आईटी एक्ट के तहट मामला दर्स किया इस बीच पीड़त अबदुल समद भी पुलीस की जांच के दाइरे में आ गया यूपी तक से बात करते हुए गाजयाबाद SSP अमित पाठक ने दावा किया कि बुजर्ग समद ने अगयात लोगों के खिलाफ FIR दर्ज इसले कराया ताकि भविश में उसका फैदा उठाया जा सके पुलीस के मताबिक लोकल नेता उमेद पहलवान को सारी बातों का घ्यान था उसे पता था कि बुजर्ग से जो मामला हुआ है बुजर्ग के साथ जो मार पीट हुई है वो ताबीज को लेकर ही हुई है बावजूद इसके उसने बुजर्ग से जूट कहलवाया और जब पहलवान को पुलीस पकड़ने लेती तब तक बहुत सारी ऐसी बाते हैं जिनका खुलासा हूपाना मुश्किल है यूपी के तमाम बड़े खबरों के लिए आप देखते रहे हैं यूपी तक नमस्कार